सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ भावना नैयर और मेरे साथ है मेरे सहयोगी शरद, जो आप तक सांकेतिक भाषा में खबरें प्रस्तुत करेंगे। शुरुआत सुर्खियों के साथ। लोकसभा चुनाव प्रचार के सातवें और अंतिम चरण के लिए प्रधानमंत्री का धुआंधार प्रचार जारी। पश्चिम बंगाल के मथुरापुर में जनसभा के बाद उड़ीसा में करेंगे जनसभाएं। 24 की चुनौती में बीजेपी के स्टार प्रचारक अमित शाह उत्तर प्रदेश में तो जेपी नड्डा झारखंड और पश्चिम बंगाल में संभालेंगे कमान। नितिन गडकरी हिमाचल में भरेंगे हुंकार। चुनावी रण में विपक्ष ने भी झोंकी ताकत। मल्लिकार्जुन खड़गे उड़ीसा में तो प्रियंका गांधी हिमाचल में करेंगी पार्टी प्रत्याशी के लिए प्रचार। वहीं अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश के रॉबर्ट्सगंज में करेंगे जनसभा। चक्रवात रेमल के कारण हुई भारी वर्षा से पूर्वोत्तर भारत के इलाकों में जनजीवन अस्त व्यस्त। मिजोरम में भूस्खलन से मरने वालों की संख्या बढ़कर हुई 28। वहीं बारिश के कहर से असम में तीन और मेघालय में एक की मौत। उत्तर भारत में गर्मी से छूटे पसीने। राजस्थान के चुरू और हरियाणा के सिरसा में तापमान 50 डिग्री सेल्सियस के पार। मौसम विभाग ने दिल्ली में भीषण गर्मी का रेड अलर्ट किया जारी। भारतीय पर्वतारोही सत्यदीप गुप्ता ने रचा इतिहास। एक सीजन में माउंट एवरेस्ट और माउंट ल्होत्से की चढ़ाई करने वाले बने पहले व्यक्ति। 11 घंटे 15 मिनट में किया दोनों चोटियों को पार। अब खबरें विस्तार से। भाजपा के स्टार प्रचारक और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लोकसभा चुनाव के सातवें और अंतिम चरण के लिए लगातार रैलियां कर रहे हैं। प्रधानमंत्री आज पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में जनसभाओं को संबोधित करेंगे। पीएम आज सुबह पश्चिम बंगाल के मथुरापुर में जनसभा को संबोधित करेंगे। पीएम यहां भाजपा प्रत्याशी अशोक पुरकैत के लिए चुनाव प्रचार करेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं। इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पश्चिम बंगाल के बारासात में रोड शो किया। पीएम के रोड शो को देखने के लिए सड़कों पर लोगों का जनसैलाब उमड़ पड़ा। प्रधानमंत्री मोदी की झलक पाने के लिए स्थानीय लोग भारी संख्या में रोड शो देखने के लिए पहुंचे हुए थे। पीएम ने भी लोगों का अभिवादन स्वीकार किया।
प्रधानमंत्री आज पश्चिम बंगाल के बाद उड़ीसा में चुनावी जनसभाओं को संबोधित करेंगे। पीएम ओडिशा के मयूरभंज, बालासोर और केंद्रपाड़ा में चुनावी जनसभाओं को संबोधित करेंगे। पीएम मयूरभंज में भाजपा प्रत्याशी नावा चरण मांझी के लिए चुनाव प्रचार करेंगे। वहीं बालासोर में प्रधानमंत्री प्रताप चंद्र सारंगी के समर्थन में चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे। इसके साथ ही पीएम ओडिशा के केंद्रपाड़ा में भाजपा प्रत्याशी बैजयंत पांडा के लिए भी चुनाव प्रचार करेंगे। लोकसभा चुनाव के अंतिम चरण के लिए भारतीय जनता पार्टी पूरे जोर शोर से प्रचार में जुटी हुई है। भाजपा के वरिष्ठ नेता और गृह मंत्री अमित शाह उत्तर प्रदेश में ताबड़तोड़ पाँच रैलियाँ करेंगे। अमित शाह महाराजगंज, देवरिया, बलिया, रॉबर्ट्सगंज और गाजीपुर लोकसभा क्षेत्र में रैलियों को संबोधित करेंगे। केंद्रीय गृह मंत्री भाजपा प्रत्याशी को जिताने के लिए जनता से अपील करेंगे। वहीं भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा चुनाव प्रचार के लिए झारखंड का रुख करेंगे और देवघर जिले के साठा में जनसभा करेंगे। पार्टी के दिग्गज नेता और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में भाजपा प्रत्याशी रवि किशन के समर्थन में रोड शो करेंगे। इसके साथ ही पार्टी के वरिष्ठ नेता और केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी हिमाचल प्रदेश की हमीरपुर संसदीय क्षेत्र के ऊना और मंडी के कुल्लू में चुनाव प्रचार के तहत जनसभाएँ करेंगे। हिमाचल प्रदेश की हमीरपुर संसदीय क्षेत्र से केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर भाजपा की ओर से प्रत्याशी हैं। वहीं मंडी लोकसभा सीट से अभिनेत्री से राजनेता बनी कंगना रनौत भाजपा की टिकट पर चुनाव लड़ रही हैं। लोकसभा चुनाव के अंतिम चरण में गर्मी के साथ साथ सियासी पारा भी चढ़ने लगा है। ऐसे में विपक्ष भी चुनाव प्रचार में एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है। आज हिमाचल प्रदेश से ओडिशा तक विपक्ष की रैलियों का शोर रहेगा। ओडिशा में कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे करीब दोपहर 12 बजे बालासोर से चुनावी हुंकार भरेंगे। इसके बाद खड़गे दोपहर तकरीबन एक बज के चालीस मिनट पर भद्रक में रैली करेंगे। वहीं हिमाचल में कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी मोर्चा संभालते हुए दो जनसभाएँ करेंगी, जिसमें सुबह करीब 10 बजे कुल्लू और ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पर मंडी के सुंदरनगर से जनसभा को संबोधित करेंगी। उत्तर प्रदेश में सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव पूर्वांचल के रॉबर्ट्सगंज के हाइडल मैदान में चुनावी रैली को संबोधित कर पार्टी के लिए प्रचार करते नजर आएँगे।
मौसम की खबरों का रुख कर लेते हैं। चक्रवात रेमल के कारण हुई भारी वर्षा से पूर्वोत्तर भारत में जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। पूर्वोत्तर के कई इलाके इससे प्रभावित हुए हैं, जिसमें मिजोरम में 28, असम में 3 और मेघालय में एक व्यक्ति की मौत हो गई है। तेज हवाओं के साथ हुई बारिश से पेड़, बिजली के खंभे उखड़ गए हैं और कई स्थानों पर भूस्खलन हुआ है, जिससे बिजली और इंटरनेट सेवाएं बाधित हो गई हैं। मिजोरम की राजधानी आइजोल के बाहरी इलाके में पत्थर की खदान ढहने और लगातार बारिश के कारण हुए भूस्खलन में मृतकों की संख्या बढ़कर 28 हो गई है। मिजोरम के मुख्यमंत्री ने मृतकों के परिजनों को चार-चार लाख रुपए का अनुग्रह राशि देने की घोषणा की है। वहीं मेघालय में पूर्वी जयंतियों पहाड़ी जिले में एक दीवार गिरने से एक व्यक्ति की मौत हो गई। साथ ही जिले में भूस्खलन से 4 लोग घायल भी हो गए। देश के कई हिस्से भीषण गर्मी की चपेट में हैं। उत्तर पश्चिमी क्षेत्रों में गर्मी के सभी पुराने रिकॉर्ड टूट रहे हैं। राजस्थान के चूरू में कल अधिकतम तापमान 50.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जो देश में अब तक का सबसे अधिक तापमान है। वहीं दिल्ली के मुंगेशपुर इलाके में 49.9 डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया। मौसम विभाग ने राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में भीषण गर्मी का रेड अलर्ट जारी किया है। भारतीय पर्वतारोही सत्यदीप गुप्ता ने इतिहास रच दिया है। सत्यदीप एक सीजन में माउंट एवरेस्ट और माउंट लोहत्से पर चढ़ाई करने वाले पहले व्यक्ति बन गए हैं। इसके अलावा उन्होंने 11 घंटे और 15 मिनट में दो चोटियों को पार कर भी इतिहास रच दिया है। अभियान के आयोजकों की माने तो सत्यदीप ने सोमवार को दोपहर में 8,516 मीटर ऊंचे माउंट लोहत्से और आधी रात को बारह बज के पैंतालीस मिनट पर आठ हज़ार आठ सौ उनचास मीटर ऊंचे माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई पूरी की। इसी के साथ इस विशेष बुलेटिन में इतना ही। मुझे और मेरे सहयोगी शरद के साथ हमारी पूरी टीम को दीजिए अनुमति। डीडी न्यूज़ पर खबरों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। नमस्कार।